हेलो एवरीवन, मैं हूँ राधा और radha ji ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको मेरी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।
सबसे पहले आपको लेना होगा इस रेसिपी को बनाने के लिए हरे धनिया की पत्ती, जिन्हें मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और फूल आ गया। घर पे हरा धनिया उगा हुआ था, उसमें पत्ती पत्ती में ऊपर चोटी पे जो फूल नहीं आ जाता है, बस मैं वही वाला हरा धनिया ले आई थी क्योंकि खुशबू और टेस्ट कहाँ चला जाएगा धनिया में से। अच्छे से मैंने वॉश कर लिया और कुछ मोटा मोटा काट लेना है, डंडी वंडी भी ना निकालें। अच्छा दोस्तों, हरे धनिया की जगह आप पालक भी ले सकते हो। और अब आपको यहाँ पर लेना है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को थोड़ा मोटा मोटा कट करके लें। साथ में मैंने यहाँ पर एक प्याज ली, जिसे बारीक बारीक काट लिया। अच्छा प्याज खाते हो तो डाल दें, नहीं खाते हो तो हटा भी सकते हो आप। वैसे प्याज की मिठास नाश्ते में बहुत अच्छी लगती है। अब मैंने यहाँ पर एक गाजर ली है, जिसे बारीक कट करके इस नाश्ते में यूज़ किया है। आप है ना कद्दूकस करके भी इस गाजर को ले सकते हो। तो सब्जियाँ गर्मी के मौसम में कम हो जाती हैं, तो मेरे पास फ़िलहाल इतनी ही सब्जी थी तो मैंने इतनी ही डाल दी। आपके पास जो भी सब्जी हो आप वो ले सकते हो। आलू को भी यहाँ पर कच्चे को यूज़ कर सकते हो ग्रेट करके। साथ में ही थोड़ा सा लहसुन डालेंगे, लहसुन से नाश्ते में टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ज़्यादा नहीं, दो तीन कली थी जिन्हें बारीक बारीक कट करके डाला। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, दो बड़ी चम्मच सूजी लेनी है। सूजी आपको यहाँ मोटी वाली नहीं लेनी, बारीक वाली सूजी का यूज़ करें। यदि आपके पास सूजी मोटी वाली है तो आप क्या करें, मिक्सी के जार में डाल के पल्स मोड पे चला लें तो बारीक वाली सूजी हो जाएगी आपकी। और मैंने दो ही बड़े चम्मच यहाँ बेसन लिया है। सूजी से नाश्ता कुरकुरा बनेगा, बेसन से नाश्ता हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। साथ में मैंने चार बड़ी चम्मच के लगभग गेहूँ का आटा ले लिया है, आधी कटोरी के लगभग। तो यहाँ पर आपको मेजरमेंट क्या रखना है कि मतलब चार चम्मच आप वहाँ दो चम्मच सूजी, दो चम्मच बेसन लो, तो उतनी ही सेम क्वांटिटी में आपको आटा लेना है। तो आटा जो है बराबर में लेना है। तो आटे से नाश्ता बहुत ज़्यादा हेल्थी बनता है और इतना टेस्टी बनता है, सच्ची में आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो कि आपने इसको गेहूं के आटे से बनाया है। यहाँ पर आपको क्या करना है, अच्छे से पानी डालते हुए एकदम गाढ़ा सा घोल बनाना है। उसके बाद इसमें कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर डाल दें, धनिया पाउडर डाल दें, थोड़ा सा कच्चा जीरा डाल दें और इसमें हल्दी डाल दें, एक चौथाई चम्मच के लगभग गरम मसाला डाल दें। और यहाँ पर है ना सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करें। और जैसे कि दोस्तों हमने इसमें बेसन डाला है ना, तो अजवाइन भी हम इसमें ज़रूर डालेंगे, क्योंकि बेसन जो होता है ना काफ़ी भारी होता है, तो अजवाइन जो है पचाने में मदद करती है। साथ में आपको इसमें स्वाद अनुसार एक छोटी चम्मच के लगभग नमक डाल देना है। सभी मसालों को अच्छे से हम इस घोल में मिक्स करेंगे। जब आप घोल बनाओ ना तो वो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के घोल बनाएं, क्योंकि आटे के गुठले मत पड़ने देना। और इस तरीके से आपको गाढ़ा सा घोल बनाना है। यहाँ पर आप कंसिस्टेंसी को अच्छे से ध्यान से देख लेना, तो एकदम परफेक्ट आपका घोल बन जाएगा। और यहाँ पर आपका पानी है ना, एक कप से थोड़ा कम पानी लगेगा घोल बनाने में। तो यहाँ पर थोड़ी सी देर इसको हमें ढककर रख देना है पाँच मिनट के लगभग, क्योंकि सूजी डाली है तो वो थोड़ी फूल जाएगी। फूल जाएगी तो नाश्ता फिर है ना एकदम कुरकुरा कुरकुरा बनेगा। तो यहाँ पर देखिए एकदम बढ़िया हमारी सूजी अच्छे से फूल चुकी है। पाँच मिनट के लिए रखना है आपको, ज़्यादा नहीं।
अब आपको इसमें क्या करना है, थोड़ा सा नींबू का रस डालना है, या फिर आप इस घोल में दही भी डाल सकते हो। शुरुआत में ही डाल लें आप, दही डालें तो। मैंने यहाँ पर इसमें नींबू का रस यूज़ किया है, इससे नाश्ता हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। वरना आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो, नींबू का रस नहीं हो तो। गैस ऑन करके इधर मैंने पैन रख दिया। अब तवा वगैरह कुछ भी ले लें, उसमें आपको यहाँ थोड़ा सा ऑयल लगाना है, बिल्कुल ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है इस नाश्ते को बनाने में। और जो हमने बैटर बनाया है ना, उसे एक चम्मच से इसमें हम फैलाते हुए जाएंगे और थोड़ा सा इसको आप मोटा रखें, ज़्यादा पतला ना करें, क्योंकि इसमें सब्जियां डाली ना हमने तो उनका थोड़ा क्रंच बना रहेगा यदि इसको हम मोटा सा बनाएंगे तो। और अच्छे से इसको फैलाएंगे और थोड़ा सा गोल गोल कर देंगे। खैर इसने शेप अपने आप ले लिया था। तो यहाँ पर आपको इसको पहले एक साइड से अच्छे से सिकने देना है, जब तक इसका ऊपर से अलग कलर चेंज नहीं हो जाए और बिल्कुल ड्राई ड्राई हो जाएगा। जब आपको ये सूखा सूखा नज़र आए तो आप इसमें थोड़ा सा कोई भी cooking ऑयल लगाएं और इसको टर्न कर दें और दूसरी साइड से भी इसको ऐसे ही सेक लें। तो एक बार के पीस को बनाने में आपका यहाँ तीन साढ़े तीन मिनट के लगभग ही टाइम लगेगा और बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों ये नाश्ता। आप ट्राई ज़रूर करें अपने घर में। और हाँ दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आप प्लीज़ सपोर्ट करें। आप सभी की सपोर्ट की काफ़ी नीड है, तो प्लीज़ दोस्तों अपना सपोर्ट बनाए रखें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, इससे मुझे काफ़ी हिम्मत मिलती है। और चैनल पर नए आते हो तो सब्सक्राइब कर दिया करें। यहाँ पर आप देखें मैंने दोनों साइड से इसको सेक लिया और एकदम कुरकुरा बना लिया। थोड़ा थोड़ा दबाते हुए सेकें और एक चम्मच कम, एक चम्मच ऑयल भी नहीं लगेगा, उससे भी कम ऑयल में अच्छे से सिक जाता है। तो यहाँ पर एक प्लेट में निकाल लेंगे। ऐसे ही आपको क्या करना है, सभी नाश्ते के पीस आपके इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेने हैं। सुबह के टाइम है ना, आप इस नाश्ते को बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना के रख सकते हो। शाम के टाइम काफ़ी बार ऐसा हो जाता है तबीयत सही नहीं हो या फिर वैसे भी रोटी सब्जी बनाने का मन नहीं करता है, क्योंकि गर्मी के मौसम में ना किचन में खड़े होकर काम करने का मन किसी का ही नहीं करता है, बट फिर भी हमको करना पड़ता है ना खाने के लिए। तो, तो आप है ना इसको सब्जी रोटी बनाओ, दो दो महीना तो उसकी जगह एक ही नाश्ते को बना लो। और हरी मिर्च की चटनी मिक्सी के जार में एक दिन में बनी जाती है, उसमें टाइम लगते ही नहीं बिल्कुल भी। तो इसको आप हरी मिर्च की चटनी के साथ इंजॉय करें। इसी तरीके से आप सभी पीसेस को बना लें और खाएं और सभी को खिलाएं। दोस्तों बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाने में भी बहुत ईजी है, कोई मेहनत नहीं है। चलिए कल फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।